दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि घर में खटमल का दिखना शुब होता है या आशुब तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों हिंदु धर्म में वास्तु को बहुत ही महत्तु दिया गया है इतना ही नहीं धर्मिक शास्त्रों में ऐसे कई शुब अशुब संकेतों का उल्लेक मिलता है जो जात्कों को भवेश्य में होने वाले घटनाओं का अंदेशा कराते हैं दोस्तों खटमल का घर में परवेश कुछ संकेत देता है हलाकि खटमल एक रक्त का सिवन करने वाला छोटा जीव होता है जिसका घर में होना बहुत अधिक अच्छा नहीं माना गया है धार्मिक शास्तों में खटमल को वस्तु-दोश का सूचक और दर्दृता उत्पन होने का संकेत माना गया है खटमल दर्दिरता के निशानी है और ये आने वाले बुरे वक्त की तरफ इशारा करता है खटमल को देखना या फिर खटमल का आपको काटना दोनों ही अशुप संकेत होते हैं दोस्तों क्या आप जानते हैं यदि पती और पत्नी के कमरे में खटमल पाये जाते हैं तो इसका अर्थ है कि जातक कि अपने पार्टनर से अनबन रहती है। खटमल जब तक आपके कमरे में बने रहेंगे आपका रिष्टा बिगड़ता रहेगा। और पती-पत्नी के बीच अहंकार की एक दीवार बनी रहेगी जिस कारण उनके बीच हमेशा विवात रहेगा। यदि किसी बुढ़े के कमरे में खटमल पाया जाता है तो यह संकेत है कि उसे बहुत जल्द कोई गंभे बिमारी होने वाली है। वहीं किसी रोगी की कमरे में खटमल पाया जाता है तो उसके और पी अधिक बीमार पढ़ने का आसार बन सकता है। यदि किसी के घर में खटमल है तो उसका सबसे बुरा परभाव घर के मुख्या पर पढ़ता है। ऐसे में देखा गया है कि घर के मुख्या की आर्थिक दशा खराब हो जाती है। इतना ही नहीं कई बार देखा गया है कि जिसके घर में अधिक खटमल होते हैं, उन्हें वैपार और नौकरी में बहुत लॉस होता है। खटमल को वास्तु शास्त्र में वास्तु दोश का सूचक माना गया है। खटमल घर में अपने साथ नकारात्म कुर्जा लेकर आता है। और खटमल के आने से घर में कलेश, आर्थिक तंगी और बीमारी आती है। यदि घर में खटमल हो तो नंवक के पानी से नियमित घर में पोछा लगाना चाहिए ऐसा करने से नकारात में कुर्जा नश्ट होती है और खटमल का भी खत्मा होता है जिदि घर में बहुत अधिक खटमल हैं तो ये संकेत है कि घर में कोई बहुत बड़ा संकट आने वाला है घर के फरनिचर पर खटमल का नचराना घर की सुख शांती का भंग होना होता है तो दोस्तों ऐसी जानकाली के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद